बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ASSLAM o ALAIKUM viewers, welcome to our channel. आज मैं आपके लिए nihari की ज़बरदस्त सी रेसिपी लेके आई हूँ। nihari जो है वो तकरीबन हर घर में पसंद की जाती है, तो क्यों ना हमने सोचा कि आज आपको beef की nihari बनाना सिखाई जाए। तो मैंने उसके लिए क्या किया है, ये मैंने वन के जी beef ले लिया है हड्डी के साथ। बोटियाँ मैंने थोड़ी बड़ी बड़ी रखी हैं इस तरह से। इसको मैं बाद में छोटा कर लूँगी, हड्डी इसमें से अलग कर लूँगी। इसकी सबसे पहले मैं यखनी बनाऊँगी। यखनी बनाने के लिए ये आप देख सकते हैं मैंने बादियान लिया है तकरीबन one teaspoon, half teaspoon मैंने लिया है जावित्री, जायफल मैंने लिया है हाफ, अदरक लहसुन ये मैंने लहसुन ले लिया है, अदरक का एक पीस लिया है, ये मैं यखनी में डालूँगी इसकी। सूखा धनिया मैंने लिया है तकरीबन वन टेबल स्पून और सौंफ भी मैंने ली है तकरीबन वन टेबल स्पून। तेज़पत्ता ले लिया है मैंने चार से पाँच अदद लौंग और साबुत काली मिर्च ली है, एक बड़ी इलायची और दालचीनी के तीन स्टिक्स, ये आप देख सकते हैं। ये सब मैं यखनी में डालूँगी, तकरीबन दो लीटर पानी में डालूँगी और उसके बाद जो यखनी निकलेगी हमारी यखनी बन जाएगी, वही मैं उसी से इसकी ग्रेवी बनेगी, वही सी वही जो है वो इसका सालन होगा। तो चलिए जब सबसे पहले जो है वो इसकी यखनी बना लेते हैं और उसके बाद बताते हैं कि आगे क्या करना है। इसका मसाला मैं बना दे, बता देती हूँ आपको। यखनी बनाने से पहले इसके मसाले के लिए हमें क्या चाहिए। ये मैंने दो नॉर्मल साइज़ के प्याज ले लिए हैं, इसको मैं बारीक काट लूँगी और फ्राई कर लूँगी ऑयल में। ये मैंने अदरक का पाउडर लिया है, सूखी जो सौंठ होती है उसको आप सौंठ भी कह सकते हैं, उसका पाउडर है ये। दो टेबल स्पून मैंने अदरक का पाउडर लिया है। ये मैंने one and half tablespoon अदरक का पेस्ट लिया है और ये nihari मसाला मैंने लिया है तकरीबन six tablespoon one K G beef के हिसाब से। ये हमारा घर का तैयार किया हुआ मसाला है, nihari मसाला। इंशाअल्लाह ताला इसकी रेसिपी भी आपसे ज़रूर शेयर करेंगे। तो चलिए सबसे पहले यखनी बनाते हैं और उसके बाद इसके मसाले की तैयारी कर लेते हैं। ये मैंने एक पतीली ले ली है, इसके अंदर मैं ये beef ऐड कर रही हूँ। दो लीटर पानी डालूंगी मैं इसमें, इसी में गोश्त गल जाएगा। और ये इस तरीके से मैंने लहसुन, सूखा धनिया, सौंफ और लौंग और काली मिर्च किस तरीके से मैंने पोटली बना ली है, ये भी मैं इसमें डाल दूंगी। और जायफल, जावित्री, दालचीनी और बड़ी इलायची मैं इसमें ऐसे ही ऐड कर दूंगी। अदरक का पीस भी मैं इसमें ऐसे ही डाल रही हूँ। तो अब इसको तकरीबन आधे घंटे के लिए आप स्लो फ्लेम पे पका लीजिए, गोश्त गल जाएगा और यखनी हमारी तैयार हो जाएगी। फिर इसके बाद जो है वो इसका मसाला बनाना स्टार्ट करेंगे।
अगर आपके पास beef नहीं है तो आप उसकी जगह मटन भी ले सकते हैं। मटन की nihari भी आप इसी रेसिपी से फॉलो करिएगा तो इंशाअल्लाह ताला बहुत अच्छी nihari जो है वो आपकी बनेगी। तो चलिए इसको स्लो फ्लेम पे पका लेते हैं और इसका फिर मसाला बनाना स्टार्ट करते हैं। इसकी गार्निशिंग के लिए मैंने क्या लिया है, अदरक ले ली है एक पीस, इसको मैं छील के धो के जूलियन कट कर लूँगी। ये मैंने तकरीबन सात से आठ अदद हरी मिर्चें ली हैं, इसको भी मैं जूलियन काट स्लाइस कर लूँगी। अगर आप जूलियन काटना चाहते हैं जूलियन भी काट सकते हैं। और एक ये मैंने लेमन लिया है, इसको मैं इसके पीसेस कर लूँगी, तकरीबन चार से आठ पीस जो है वो मैं इसके कर लूँगी। ये सब चीज़ें जो है हमें इसकी गार्निशिंग के लिए चाहिए। तो चलिए पहले मसाला बनाना स्टार्ट करते हैं। यखनी पक रही है, गोश्त गोश्त गल जाएगा तो उसके बाद जो है वो गोश्त को हम अपने मसाले में डाल के अच्छी तरह भून लेंगे। तो चलिए मसाला बनाना स्टार्ट करते हैं। मसाला बनाने के लिए जो मैंने प्याज ली थी, दो नॉर्मल साइज़ के प्याज, अगर आपके पास बड़ा प्याज है तो आप एक बड़ा प्याज लीजिएगा और उसको इस तरीके से काट लें। अब इसके अंदर मैं ऑयल ऐड करूंगी और इसको प्याज को गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। बहुत ज़्यादा डार्क ना करिएगा क्योंकि मसाले में कलर आएगा उसका और वो फिर nihari जो है वो काली काली सी बनेगी। फ्लेम मैंने ऑन ऑन कर लिया है। जिसमें आपने nihari बनानी है, एक बड़ी पतीली ले लीजिए आप, जिसमें आप मसाला बनाएंगे। अब इसके अंदर मैं ऑयल ऐड करूंगी। ऑयल थोड़ा जो है वो ज़्यादा जाएगा क्योंकि मसाला भूनने मसाला भूनते वक्त हम लोग ऑयल जो है वो अलग निकाल लेंगे। उसके बाद जब इसके अंदर यखनी ऐड करेंगे और आटा वगैरह डालेंगे तो उससे जो है वो चिकना जो है वो उड़ जाएगा इसका। तो हम लोग मसाला भून के पहले ही इसका चिकना निकाल लेंगे ताकि एंड पे जो है वो हमारे पास चिकना अलग से मौजूद हो। ये मैंने ऑयल डाल दिया है, प्याज को गोल्डन कर लेंगे। प्याज को लाइट गोल्डन करना है। जब ये गोल्डन हो जाएगी तो उसको हम ऑयल से निकाल लेंगे और इसको पीस लेंगे। जैसे ये प्याज जो है वो थोड़ा कलर चेंज करने लगेगी हम फ्लेम ऑफ कर देंगे क्योंकि ऑयल भी में भी थोड़ी वो गर्म रहता है ऑयल, और उसकी वजह से भी प्याज का कलर जो है वो बहुत जल्दी चेंज होता है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप इस रेसिपी को, इंशाअल्लाह ताला सबको बहुत पसंद आएगी।
अगर आपके पास beef या मटन नहीं है तो आप चिकन की nihari भी बना सकते हैं। कुछ लोगों को beef पसंद नहीं होता, मटन पसंद नहीं होता, तो चिकन भी इसी रेसिपी से फॉलो करिए। इंशाअल्लाह ताला बहुत ही मज़ेदार nihari बनने वाली है। बोंग का गोश्त मैंने लिया था, थोड़ी बहुत मैंने इसमें हड्डी भी शामिल की है क्योंकि इसी से यखनी बनेगी, हड्डियों से जो रस निकलेगा। आप देख सकते हैं कि प्याज कलर चेंज कर रही है। थोड़ा सा और गोल्डन करेंगे और इसको और फ्लेम ऑफ कर दीजिएगा और इसको ऑयल से निकाल के फिर हम जग में डाल के इसको पीस लेंगे। ये देखिए प्याज बहुत अच्छी सी गोल्डन हो गई है। फ्लेम मैंने ऑफ कर दिया है। अब आप इसको ऑयल से निकाल लीजिए और प्याज को पीस लीजिए। लाइट गोल्डन की है प्याज, आप ये देख सकते हैं कि कितना अच्छा कलर आया है प्याज का। तो चलिए इसको पीस लेते हैं। ये आप देख सकते हैं कि प्याज को मैंने इस तरीके से जग में निकाल लिया है और थोड़ा सा पानी ऐड किया है ताकि प्याज को अच्छी तरह मैं पीस लूँ। अच्छी तरीके से प्याज पीस लेते हैं। मशीनरी को थोड़ा रुक रुक के चलाइए, एकदम आप बहुत देर इसको नहीं चला सकते क्योंकि इससे जो है वो मशीनरी का ख़राब होने का ख़तरा रहता है। थोड़ा उसको टाइम दीजिए, थोड़ी देर और। ये आप देख सकते हैं कि प्याज अच्छी तरह पिस चुकी है। अब मैं इसको ऑयल में ऐड करूँगी। फ्लेम ऑन कर लीजिए। ये जो मैंने प्याज पीसी थी ये मैं इसके अंदर ऐड करने लगी हूँ।
ये जो अदरक का पेस्ट रखा लिया था मैंने one and half tablespoon, ये भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। और ये जो nihari मसाला मैंने लिया था ये भी मैं इसमें ऐड करूँगी। अच्छी तरह से इसको पका लीजिए, अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लीजिए ताकि इसमें लम्स ना बने। ये आप देख सकते हैं कितना अच्छा सा कलर आया है। थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी ताकि मसाला और प्याज जो है और अदरक का अदरक का पेस्ट जो मैंने ऐड किया था अच्छी तरीके से वो पक जाए, उसका कच्चापन जो है वो ख़त्म हो जाए। मसाले को अच्छी तरह भून लेंगे तकरीबन दस से पंद्रह मिनट और इसका चिकना अलग कर लेंगे। फिर गोश्त जो है वो गल रहा है और इधर nihari मसाला जो है, nihari का मसाला जो हमने बनाया है वो भी रेडी हो रहा है। ऑयल आप देख सकते हैं कि कितना छोड़ दिया है। थोड़ी देर और मसाला भूनेंगे और इसका ऑयल अलग कर लेंगे। गोश्त जो है वो बिल्कुल गल चुका है, मैं आपको दिखा देती हूँ। बहुत ही अच्छा सा गोश्त जो है वो गल चुका है, ये आप देख सकते हैं। ये देखिए, अब ये यखनी में से मैं गोश्त अलग कर लूँगी और मसाले में ऐड कर दूँगी और अच्छी तरह इसको भून लेंगे। मसाले में से मैंने ऑयल जो है वो सारा अलग कर लिया है, मसाला अच्छी तरह भुन गया है। अब मैं गोश्त डालूँगी इसके अंदर।
गोश्त इसके अंदर डाल दिया है, इसको अच्छी तरह से भून लीजिए आप। गोश्त को तकरीबन पाँच से दस मिनट के लिए अच्छी तरीके से भून लेते हैं और उसके बाद फिर इसके अंदर यखनी ऐड करेंगे। ये आप देख सकते हैं कि मसाला जो है वो भुन रहा है गोश्त के साथ। इसके अंदर से जो है हड्डियाँ जो हैं वो मैं अलग कर लूँगी और इसके बाद यखनी डालूँगी इसमें और आटा शामिल करके इसकी ग्रेवी बना लेंगे। अब मैं इसके अंदर गोश्त जो है वो मसाले में अच्छी तरह भुन चुका है। अब मैं यखनी जो है वो इसके अंदर डाल रही हूँ। यखनी को छान के डालिएगा। थोड़ी देर इसको पकाएंगे और उसके बाद इसके अंदर आटा शामिल करेंगे। ये यखनी जो मैंने डाल दी है ये पक रही है। ये आप देख सकते हैं, ये मैंने आधा कप जो है वो मैदा लिया है, आधा कप मैदा है और तकरीबन एक कप से थोड़ा कम है आटा, वो मैंने लिया है। इसको अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए। अब मैं इसके अंदर पानी डाल के इसका पेस्ट बना लूँगी। अच्छी तरीके से आपने इसको मिक्स करना है ताकि लम्स ना बने इसमें।
ये आप देख सकते हैं अच्छी तरह से आटा और मैदा जो है वो मिक्स हो चुका है, थोड़ा इस फॉर्म में होगा ये। अब आपने ये अंदाजे के मुताबिक आपने डालना है, मैं अभी आपको डाल के दिखाती हूँ। सारा एकदम से आप नहीं डाल देंगे, नहीं तो आटा ये ना हो कि ज़्यादा हो जाए और nihari जो है वो बहुत ज़्यादा थिक हो जाए तो वो इतनी अच्छी नहीं लगेगी। तो हम अपनी ज़रूरत के मुताबिक जो है वो इसके अंदर यखनी में ऐड करेंगे आटा। यखनी जो है वो पक रही है, थोड़ा इसमें उबाल आ जाए तो फिर इसके अंदर आटा शामिल करेंगे। और सौंठ का पाउडर यानी पिसी हुई अदरक का पाउडर जो है वो मैंने रखा हुआ है, वो मैंने आपको बताया था, वो भी मैं इसके अंदर ऐड करूँगी। आप देख सकते हैं बॉयल हो रहा है ये, फ्लेम ज़रा हाई रखिएगा। अब हम इसके अंदर आटा शामिल करेंगे और एक चम्मच से आप इसको चलाते जाइएगा। थोड़ा सा हमने बचा लिया है। ये आप देख सकते हैं कि यखनी जो है वो कितनी गाढ़ी हो गई है, ये आप देख सकते हैं इस तरीके से। थोड़ा आटा जो है ये बच गया है, ये आप नहीं डालिएगा इसमें क्योंकि हमें इतनी इसकी कंसिस्टेंसी चाहिए। ये देखिए, फ्लेम इसका आप स्लो कर दीजिए। अब अदरक पाउडर भी मैं ऐड करूंगी इसमें। इस टाइम भी आप इसके अंदर नमक ऐड करिए अपने टेस्ट के मुताबिक। बहुत ज़्यादा nihari जो है वो गाढ़ी अच्छी नहीं लगती, तो आप ये देख सकते हैं कि इस तरीके से होनी चाहिए। अच्छी तरीके से उसको मिक्स कर लीजिए। इसका टेस्ट थोड़ा अच्छा करने के लिए मैं इसके अंदर लेमन जूस ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा।
अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए आप इसको। तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट इसको पकाइए और nihari जो है वो रेडी हो जाएगी। Nihari को पकते हुए तकरीबन पंद्रह मिनट गुजर चुके हैं और मज़ेदार सी nihari जो है वो रेडी है। तो चलिए इसको डिश आउट कर लेते हैं और फिर आपको दिखाते हैं। चलिए nihari को डिश आउट कर लेते हैं। गोश्त भी बहुत अच्छी तरह गल चुका है। अब इसके ऊपर हम चिकना डालेंगे, जो मैंने चिकना अलग किया था। ये आप देख सकते हैं ज़बरदस्त ही हमारी nihari जो है वो रेडी है। इसकी गार्निशिंग के लिए जो मैंने हरी मिर्चें, अदरक और लेमन जो काटा था वो मैं इसके साथ रख दूँगी। जिसको अपनी मर्ज़ी के मुताबिक डालना हो वो डालेगा। तो अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड share कीजिए। इंशाअल्लाह ताला कुछ नया लेके फिर हाजिर होंगे। उम्मीद करती हूँ कि आप मेरी रेसिपीज़ को ज़रूर ट्राई करेंगे। इंशाअल्लाह ताला कुछ नया लेके फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।